अच्छानब कुछ फिशर मैन को ओशियन में डूबा हुआ ये जहाज दिखा जिससे पहले तो उन्हें लगा कि ये कोई खराब प्लेन होगा पर जब पास जाकर देखा तो माजरा कुछ और ही था असल में ये एक 47 प्लेन थी जो पापा न्यू गिनिया जा रही थी लेकिन रास्ते में इसका खराब मौसम से सामना हो गया और ये एक्स्ट्रीम बारिश में फस गई जिससे पाइलेट इसका कंट्रोल खोता गया और मजबूरन प्लेन को पानी में क्रेश लेंड करना पड़ा बट अनफॉचुनेटली आसपास के फिशर में ने इस जहाद को नोटिस किया तो तुरंत जाकर पैसिंजर को बचा लिया एंड बार में पता चला कि पाइलेट ने कुछ जरूरी सिगनल्स इग्नॉर किये थे इसलिए ऐसा क्रेश लेंडिंग करना पड़ा